अब रुक करते हैं खबरों का मध्यप्रदेश के सीम शिवराज सिंग चोहान ने कहा कि कुशभाव ठाकरे के नाम से मध्यप्रदेश में प्रशिक्षन संस्थान खुलेगा बिना विवाद की जमीन को चिनहित कर इसे बनाया जाएगा जहां कारकरताओं को प्रशिक्षित कि किया जाएगा सीम शिवराज ने प्रदेश बिजेपी कारेले में कुशभाव ठाकरे के जन्म शताबदी वर्ष के शिभारम कारकरम के दौरान श्रधा सुबन अर्पित किये जौरान बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के इंद्रिय मंतरी नरेन सिह तोमर समे स्वर्य ठाकरे की युगदान को भी प्रदर्शनी के माध्यम से बताया गया वहीं बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि खुशाभाव ठाकरे जन्म शताबदी वर्ष साल भर बनाया जाएगा जिसका एक मात्रव देश संगठन को मजबूत करना है साथ ही युवाव को जोणने के लिए Youth for Nation और Politics for the Nation अभियान शुरू किया जाएगा जिसमें करीब एक करोड युवाव को जोणने का लक्ष रखा गया है इस कारक्रम में बारती जिन्ता पार्टी के हमारे से संगठन महामंतरी 57 जिलों में सभी कारक्रताओं आज हमने तैकी आए कि ये जो बर्ष होगा वो संगठन पर्व के तौर पर हम पूरे मध्यप्रदेश के अंदर इसको मनाएंगे जिनम सतापदी वर्ष का जो धेवाक्य है कि संगठन गढ़े चलो साथ में ही जो हमारा उद्देश है भाजपा के कारका विस्तार और संगठन सुदड़ी करण इस उद्देश को लेकर के वर्ष वर भारती जनता पार्टी के कारकरता प्रतेग भूत लेविल तक अपने काम के विस्तार और काम के सुदड़ी करण के साथ सर्विसपरसी और सर्व व्यापी हमारा जो कंसेट्ट वे उसको हम पूरे मध्यप्रदेश के अंदर भारती जन कर्मन्याबादी का रस्ते माफ फले सुकदाचन हम सब भी निसकाम भाव से कर्म करने का प्यास करें लेकिन आज के दिन ही हारती जनिता पार्टी के पित्र पुरुस सुर्फेक उसाभाव ठाकरेजी का जन्म हुआ था और यह सौवा जन्म दिन अब उनका प्रारम होगा और इसलिए भारती जन्ता पार्टी के संक्षन ने भी जन्द सताब्दी वर्ष के रूप में संक्षन पर्व के रूप में मनाने का फैसला किया है